So welcome back to the another video. In this video we're going to discuss about electrostatic potential due to a dipole at any general point. So hello everyone, this is Gaurav. I hope you all are doing well. So ये आता है हमारा electrostatic potential at any general point due to a dipole. अब जैसे हमने एक्सियल पोजीशन पे कर लिया, हमने अपना इक्वेटोरियल पोजीशन पे कर लिया है। अब हम देखने वाले कि किसी भी जनरल पॉइंट पर, मीन्स ये मेरा Dipole है, इसमें ये वाली लाइन होगी थी एक्सियल लाइन और ये वाली लाइन होगी थी मेरी इक्वेटोरियल लाइन। इन इनको छोड़कर किसी भी जनरल पॉइंट पर जो मेरी Electrostatic पोटेंशियल की जो वैल्यू है वो कितनी होगी, वो हम सिंपल इस डेरिवेशन में देखने वाले हैं। तो ये कुछ ए बी हमारा क्या है, एक Dipole है, जिस तरफ एक तरफ पॉजिटिव क्यू है, एक तरफ हमारा क्या है नेगेटिव क्यू आता है। ये हमारा पी पॉइंट क्या है, ऑब्जर्वेशन पॉइंट है, मीन्स ये क्या है हमारा एक जनरल पॉइंट है। ये ना ही तो हमारा इक्वेटोरियल पोजीशन पे आ रहा है और ना ही क्या है हमारा एक्सियल पोजीशन पे ये आ रहा है, ये किसी भी जनरल पॉइंट पर है। इस पॉइंट पर हम देखने वाले कि जो हमारा Electric Potential है उसकी वैल्यू कितनी आती है। तो सबसे पहले सिंपली हम अपना V1 V2 की वैल्यू निकाल लेते हैं। V1 आएगी हमारी पॉजिटिव क्यू के लिए जो Electrostatic पोटेंशियल है, V2 हमारा जो नेगेटिव क्यू के लिए। तो V1 आ जाता है Q upon four pi epsilon naught BP और V2 आ जाता है माइनस का Q upon four pi epsilon naught AP। BP और एपी ऐसे जैसे पॉजिटिव क्यू से लेके ऑब्जर्वेशन पॉइंट तक बी पी डिस्टेंस है और जो नेगेटिव क्यू है उससे ए पी डिस्टेंस है। ए पी बी पी हमने यहाँ पर सिंपली लिख लिया। अब हमने जो बी पी है उसको आर टू माना हुआ है और जो ए पी है उसको हमने आर वन माना हुआ है। सिंपली लिख, लिखना जो आसान हो जाए, मतलब एक सिंबल हमने उसको सिंपली दिया हुआ है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ए बी पी की जगह हम लिख देंगे अपना आर टू, ए पी की जगह लिख देंगे अपना आर वन। तो सिंपली अब निकालते हैं अपना वी नेट। वी नेट क्या होता है, V net is equal to V one plus V two. तो सिंपली ये कर देते हैं V one plus V two. अब वी वन जो है वी टू है, उनकी वैल्यू हमारे पास दोनों की वैल्यू है, उन दोनों को क्या है हम प्लस कर देंगे। प्लस करने के बाद हमारा सिंपली ये वाली वैल्यू आ जाएगी Q upon four pi epsilon naught bracket one upon R two minus one upon R one. अब जो आर वन है और जो आर टू की वैल्यू है वो हमें मेनली डायग्राम से निकालनी है। अब डायग्राम को थोड़ा सा और ध्यान से समझते हैं डीपली। ए बी क्या है, हमारा एक Dipole था जिसमें कि जो पी पॉइंट है वो हमारा कोई ऑब्जर्वेशन पॉइंट है। पी पॉइंट से लेके जो हमारा ओ पॉइंट है, बीच में जो मिड पॉइंट है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हो गया सिंपली हमारा आर, और जो है हमारा जो हमने बी पी और ए पी मान लिए थे हमने R one and R two मान लिए थे। अब हम जो हमारा ये ओ पॉइंट है इसको थोड़ा सा और एक्सटेंड करते हैं, इतना एक्सटेंड करते हैं कि हम यहाँ से जो लाइन लाएँगे वो उसके परपेंडिकुलर आ जाए। तो ये हमारा 90 डिग्री का हो गया, 90 डिग्री का, तो ये हमारा एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बन गया। मीन्स ये वाली जो लाइन है ये वाली, ये हमारी इस वाली के इक्वल आ गई है। तो ये बन गया हमारा कुछ इस तरीके का डायग्राम हो गया। थोड़ा सा हल्का सा कॉम्प्लिकेटेड है ये डायग्राम, मीन्स क्योंकि मतलब पी पॉइंट एक जनरल पॉइंट है, जनरल पॉइंट पर निकालना तो वैसे भी कॉम्प्लिकेटेड होता है, तो बिल्कुल सिंपल वे में हम इसको समझेंगे। तो ये हमारा इसके इक्वल आ गया, ये आर वन होगी, ये आर टू होगी, ये आर हो गया और ये ओ पॉइंट हो गया। और जो हम जो हमने ये प्लस क्यू से माइनस क्यू के जो बीच का डिस्टेंस है वो हमने टू एल माना हुआ था, तो इधर का भी एल हो गया और इधर का भी एल हो गया। अब हम देखते हैं अपना आर वन डिस्टेंस, मीन्स जो आर वन है, आर वन किसके इक्वल है, हमारा पी एम के इक्वल है, मीन्स जो आइसोसेलेस ट्रायंगल बना हुआ था।
तो ये ए पी के इक्वल आ जाएगा, मीन्स ये हमारा यहाँ से ए और पी के इक्वल आ जाएगा। ए पी की वैल्यू कितनी आएगी, R plus L cos theta, R plus L cos theta ऐसी आएगी। एक तो ये आर और ये हमारा यहाँ से यहाँ तक का ओ से एम तक का डिस्टेंस आ जाएगा एल कोस थीटा। इसी तरीके से हमारी आ जाएगी आर टू की वैल्यू, मीन्स ये वाली वैल्यू वो आ जाएगी हमारी बी पी के इक्वल, बी पी के इक्वल, बी पी के जो इक्वल आएगा वो आएगा R minus L cos theta. तो हमने आर वन और आर टू की वैल्यू सिंपली हमने आर और एल की फॉर्म में निकाल लिया। ये आ जाएगी हमारी आर वन की R plus L, means R one की वैल्यू है R plus L cos theta और आर टू की वैल्यू है मेरी R minus L cos theta. ये सिंपली मेरी दोनों की वैल्यू आ जाती है। अब ये आर वन आर टू की वैल्यू में जो ये ये वाली मेरी जो इक्वेशन थी इसमें वैल्यू मैं रख दूंगा। तो ये रखने के बाद इसको सोल्व करते हैं, कुछ इस तरीके की वैल्यू आती है। मीन्स सिंपल एलसीएम लेना है और उसको सोल्व करना है। तो V is equal to Q upon four pi epsilon naught is equal to R plus L cos theta minus R plus L cos theta. यहाँ से आर वन आर टू की वैल्यू इस इक्वेशन में रखने के बाद मेरी ये वाली वैल्यू आ जाएगी। अब इसमें से जो हमारा आर है, आर से आर कट जाएगा और मेरा बच जाएगा टू एल कोस थीटा और नीचे बच जाएगा R square minus L square cos theta. ये मेरी वैल्यू आ जाएगी। अब इसमें से ये क्यू ये रहा और टू एल ये रहा, हमको पता है कि पी किसके इक्वल होता है, मीन्स Dipole मोमेंट इक्वल होता है क्यू इंटू टू एल के, मीन्स जो भी चार्ज है और जो उनके दोनों चार्ज के बीच का डिस्टेंस है वो आता है हमारा Dipole मोमेंट के इक्वल। तो यहाँ पर हम क्यू इंटू टू एल की जगह लिख देते हैं अपना पी, कोस थीटा का हमारा कोस थीटा आ जाता है और जो नीचे की वैल्यू है फोर पाई एप्सिलॉन वो as it is, R minus L square cos theta. जो हमारा आर है वो हमारा बहुत ज़्यादा एक मतलब इन कंपैरिजन एल से बड़ा है, तो हम एल को जो है नेग्लेक्ट कर देते हैं। ये वाली वैल्यू जो है हमारी नेग्लेक्ट हो जाती है और सिंपली आ जाती है हमारी आर स्क्वायर। तो जो फाइनल फॉर्मूला, जो फाइनल वैल्यू निकल के आती है electrostatic potential at any general point due to the dipole, वो आ जाती है हमारी V net is equal to P cos theta upon four pi epsilon naught R square. इसमें पी हमारा Dipole मोमेंट हो गया, कोस थीटा हमारा एक कोस तो हमारा एक ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है, थीटा हमारा ये वाला एंगल हो गया जो कि हमारा पी पॉइंट जो ऑब्जर्वेशन पॉइंट है वो हमारा Dipole से बनाएगा। फोर पाई एप्सिलॉन वो भी एक कांस्टेंट है और जो आर है, आर मतलब हमारा जो पी पॉइंट है और जो हमारा Dipole है उनका जो Dipole का मिड पॉइंट है उनके दोनों बीच का डिस्टेंस। तो सिंपली ये हमारी वैल्यू आ जाती है। इस फॉर्मूले में अपना वैल्यू रखने पर हम निकाल सकते हैं अपना electrostatic potential due to a dipole at any general point. Simple से ही हमारा डेरिवेशन आता है, एग्जामिनेशन के लिए भी इंपॉर्टेंट होता है। सो वीडियो हेल्पफुल लगे तो उसको लाइक जरूर करना, चाहते हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।